हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और स्वागत है आपका मेरे चैनल में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं सी लैंग्वेज पर। दोस्तों, इससे पहले वाली वीडियो में हमने if else if else statement पर डिस्कस किया है और आज उससे रिलेटेड हम एक प्रोग्राम यहाँ पे देखने वाले हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हमको यहाँ पे एक प्रोग्राम बनाना है, write a program to find greatest number between two numbers. तो यहाँ पे दो नंबरों को हम इनपुट कराएंगे और उसमें से हमको greatestnumber फाइंड करना है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपने यदि हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले कंसेप्ट समझते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि हमको दो नंबरों के बीच में से greatestnumber निकालना है। तो देखिए, दो नंबरों का हमको यहाँ पे इनपुट कराना रहेगा और इनपुट कराने के बाद उनका कंपेयर करना रहेगा कि कंपेयर करने के बाद ये पता लगा है कि हम उसमें से बड़ा कौन है और जो भी बड़ा नंबर है उसको हमको यहाँ पे प्रिंट करना है या फिर उसका मैसेज यहाँ पे डिस्प्ले कराना है। तो देखिए, दो नंबर यदि हमको इनपुट कराना है तो मान लीजिए हम दो नंबर लेते हैं इंटीजर टाइप के, तो हमने यहाँ पे डेटा टाइप डिक्लेयर कर लिया कि हमको क्या चाहिए, इंटीजर टाइप के दो वेरिएबल चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर हमने मान लिया कि एक वेरिएबल है ए और दूसरा वेरिएबल है बी, दोनों के टाइप हम क्या रख रहे हैं, इंटीजर रख रहे हैं। अब इसमें हम स्टोर कराएंगे एक इनपुट और ये दूसरा इनपुट, मीन्स हम यहाँ पे दो इंटीजर वैल्यू को इनपुट कराएंगे। अब यहाँ पे केस क्या क्या हो सकते हैं। पहला केस जो हो सकता है वो इस तरह से हो सकता है कि यहाँ पे पहली वैल्यू बड़ी है और दूसरी छोटी है। सेकंड केस क्या हो सकता है कि यहाँ पे जो फर्स्ट वैल्यू है वो छोटी हो, दूसरी वैल्यू क्या हो, बड़ी हो। और थर्ड केस क्या हो सकता है कि आपस में दोनों बराबर हो। ये तीन केस यहाँ पर हमारे हो सकते हैं। अब यहाँ पे कंपैरिजन किस किस तरह से होगा, तो देखिए कंपैरिजन करने के लिए हमारे पास कौन से ऑपरेटर होते हैं, रिलेशनल ऑपरेटर होते हैं जो कि हमने पढ़े हुए हैं, less than equal, greater than equal, less than और ग्रेटर देन इक्वल, इस तरह से हमने यहाँ पे रिलेशनल ऑपरेटर पढ़े हुए हैं। तो यहाँ पर हम यूज करेंगे लेस देन और ग्रेटर देन सिंबल का। सबसे पहले हम जो कंडीशन लगाएंगे वो किसके लिए लगाएंगे, ए ग्रेटर देन बी के लिए। ठीक है, तो पहली कंडीशन हमारी लगेगी ए ग्रेटर देन बी के लिए। अब यदि ये ट्रू हो जाता है, इसका मतलब कौन बड़ा हो गया, ए बड़ा हो गया, तो हम यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं ए इज ग्रेटेस्ट। ठीक है, लेकिन यदि ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो हम फिर से कंपेयर करेंगे। यहाँ पे हम कंपेयर कर रहे हैं कि A is greater than B, अगली बार हम कंपेयर करेंगे A is less than B. यदि ये कंडीशन ट्रू है तो कौन बड़ा हो गया, ए। अब यदि यहाँ से फॉल्स होती है तो हम कहाँ पर आएंगे, सेकंड कंडीशन को चेक करने के लिए आएंगे। तो यहाँ पर हम चेक करेंगे A is less than B. यदि ये कंडीशन ट्रू होती है तो इसका मतलब कौन बड़ा हो गया, बी बड़ा हो गया। देखिए यदि कंडीशन ट्रू होती है तो छोटा कौन हो जाएगा, ए छोटा हो जाएगा, इसका मतलब कौन बड़ा हो गया, बी। तो यहाँ पर हम डिस्प्ले करेंगे बी इज ग्रेटेस्ट। ठीक है, लेकिन यदि ये दोनों ही कंडीशन फॉल्स हो जाती है, ना तो ए बड़ा है और ना ही बी बड़ा है, इसका मतलब दोनों ही क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो जो बाय डिफॉल्ट एल्स पार्ट होता है उसमें हम क्या प्रिंट करेंगे, बोथ आर इक्वल।
ओके, ये हमारा कंसेप्ट रहेगा। तो इसको हम यूज करेंगे हम if else if else के फॉर्म में, ठीक है। क्योंकि यदि हमारे प्रोग्राम में कुछ इस तरह का कंसेप्ट है कि एक कंडीशन चेक करने पे हमारा काम नहीं होता और हमको कम से कम दो कंडीशन चेक करनी है, तब हम वहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, if else if else statement का यूज़ करते हैं। चलिए प्रोग्राम देखते हैं, फिर इसके बाद इसका प्रैक्टिकल भी देखेंगे हम। सबसे पहले हम यहाँ पे क्या देखते हैं, हेडर फाइल। तो हमने यहाँ पे हेडर फाइल लगा ली, include S T D I O dot H, और एक हेडर फाइल हम लगाते हैं कोनियो डॉट एच। यदि आप मेरे चैनल पे आज पहली बार आए हैं और आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी प्लेलिस्ट दे रहा हूँ, उन वीडियोस को आप शुरू से जरूर देखें, जहाँ पर हमने हर कंसेप्ट के बारे में डिटेल में डिस्कस किया हुआ है कि हेडर फाइल कब लगाते हैं, कौन सी लगाते हैं, सभी के बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। फिर हमने यहाँ पे लिखा वॉइड मेन फंक्शन, ठीक है। अब यहाँ पे दो वेरिएबल की हमको ज़रूरत है, तो हमने यहाँ पे ले लिया इंटीजर ए बी, इनमें वैल्यू इनपुट कराएंगे। सबसे पहले एक मैसेज देते हैं print F enter any two value. Input कराने के लिए फंक्शन लेते हैं स्कैन एफ, इंटीजर वैल्यू इसलिए यहाँ पे क्या लेंगे percent D percent D, address operator A address operator B. जो भी वैल्यू आप इनपुट कराओगे वो ए और बी में चली जाएगी। अब सबसे पहले यहाँ पे हमने इफ में कंडीशन दी ए ग्रेटर देन बी। यदि ये कंडीशन ट्रू होती है, इसका मतलब ग्रेटेस्ट कौन है, ए, तो यहाँ पर हम मैसेज देंगे print F A is greatest. Okay, फिर से हम ये कंडीशन लगाते हैं एल्स if, इस बार हम चेक करते हैं ए लेस देन बी। यदि ये कंडीशन ट्रू है, इसका मतलब ए छोटा है, that means B बड़ा है, तो यहाँ पर हम प्रिंट एफ में मैसेज प्रिंट करते हैं बी is greatest. Okay, और डिफॉल्ट स्टेटमेंट आता है हमारा एल्स में, यदि ऊपर की दोनों कंडीशन ही ट्रू नहीं होती that means both are equal, और यहाँ पर हमारा प्रोग्राम क्लोज। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ए ग्रेटर देन बी लिखा हुआ है, यदि हम यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं फाइव और टू का, तो ए की वैल्यू फाइव और बी की वैल्यू टू है, तो यहाँ पर five greater than two condition क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। तो यहाँ पर हम अंदर आ जाएंगे और यहाँ पे क्या प्रिंट करेंगे, ए is greatest. Okay, तो यहाँ पे ए is greatest हो गया।
सेकेंड एग्जांपल लेते हैं हम इस तरह से सिक्स और एट का। तो यहाँ पे क्या होगा, ए ग्रेटर देन बी सबसे पहले चेक होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो six greater than eight check होगा, कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स। तो इसका मतलब कहाँ पे जाएंगे, एल्स if पे। एल्स if पे अब चेक होगा six less than eight, condition क्या हो जाएगी, ट्रू। इसका मतलब कौन बड़ा हो गया, बी। तो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा बी इज ग्रेटेस्ट, ठीक है। थर्ड केस लेते हैं, जैसे मान लीजिए सेवन सेवन, तो पहला कंपेरिजन क्या होगा, A greater than B, seven is greater than seven, condition क्या हो जाएगी, फॉल्स। फिर हम आएंगे एल्स if पे, यहाँ पे चेक होगा सेवन लेस देन सेवन, ये कंडीशन भी क्या हो जाएगी, फॉल्स। तो फिर कहाँ पे जाएंगे, एल्स पार्ट पे, मीन्स डिफॉल्ट स्टेटमेंट पे। यहाँ पे क्या प्रिंट हो जाएगा, बोथ आर इक्वल. तो इस तरह से हमारा यहाँ पे प्रोग्राम बन गया है, जो कि इसलिए है दो नंबरों के बीच में से ग्रेटेस्ट नंबर निकालने के लिए। अब देखते हैं इसका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन।
तो हमने यहाँ पे प्रोग्राम टाइप कर लिया है, अब इसको रन करते हैं। रन करने के बाद यहाँ पे मैसेज आया एंटर टू वैल्यू। तो यहाँ पे वैल्यू इनपुट कराते हैं, पहली वैल्यू है फाइव और दूसरी वैल्यू है टू। इसको हमने किया रन, तो देखिए यहाँ पे मैसेज आ गया ए इज़ ग्रेटेस्ट, ठीक है। दैट मीन्स पहली वैल्यू यहाँ पे बड़ी है। अब फिर से इसको रन करा के देखते हैं। फिर से हमने इसको रन कराया और इस बार देखते हैं, इस बार हमने वैल्यू दी है फोर और एट, तो देखिए इस बार प्रिंट हुआ है बी इज़ ग्रेटेस्ट, ठीक है। इस बार हमारी सेकंड वैल्यू बड़ी थी। फिर से करते हैं, इस बार दोनों वैल्यू को बराबर देके देखते हैं क्या आता है आउटपुट। तो हमने इस बार इनपुट कराया एट एट, आउटपुट आया बोथ इक्वल। तो इस तरह से हम यहाँ पे इफ़ एल्स इफ एल्स का यूज़ करके दो नंबरों के बीच में से ग्रेटेस्ट नंबर फाइंड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। यदि आपको आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.